प्राचीन समय में विद्यार्थी गुरुकुल में रहकर ही पढ़ा करते थे। बच्चे को शिक्षा ग्रहन करने के लिए गुरुकुल में भेजा जाता था। बच्चे गुरुकुल में गुरुके सानिध्य में आश्रम की देखभाल किया करते थे। और अध्यन भी किया करत बेटा व्रद्राज को भी सभी की तरह गुरुकुल भेज दिया गया। बरबाद मत करो, अपने घर चले जाओ और घरवालों की काम में मदद करो। व्रद्राज ने भी सोचा कि शायद विद्या मेरी किस्मत में नहीं है। और भारी मन से गुरुकुल से घर के लिए निकल गया गया। दोपहर का समय था, रास्ते में उसे प्यास लगने लगी। इ यह निशान आपने कैसे बनाए। तो एक महिला ने जवाब दिया, बेटे यह निशान हमने नहीं बनाए। यह तो पानी खींचते समय इस कोमल रस्सी के बार बार आने जाने से ठोस पत्थर पर भी ऐसे निशान बन गया। वरद्राज सोच में पढ़ गया। उसने विचा कि जब एक कोमल से रस्सी के बार बार आने जाने से एक ठोस पत्थर पर गहरे निशान बन सकते हैं तो निरंतर अभ्यास से में विद्याग्रहन क्यों नहीं कर सकता। वरद्राज धेर सारे उत्साह के साथ वापस गुरु को लाया और अथक कड़ी मेहनत की। गुरु जी भी खुश होकर भरपूर सहयोग किया। कुछ ही सालों बाद यही मंद बुद्धि बालक वरद्राज आगे चलकर संस्कृत व्याकरण का महान विद्वान बना। जिसने लगु सिद्धांत कौमुदी, मध्यसिधांत कौमुदी, सारसिधांत कौमुदी, गीरवान पद्मं जरी की रचना की.